Hello everyone, welcome to Teaching Online. इस video में हम chemistry structure of the atom chapter को कंटिन्यू करेंगे विद न्यू टॉपिक। इस video का टॉपिक होगा electrons distributed in different orbit या डिफरेंट shells. बोर जो साइंटिस्ट थे उन्होंने ये बता दिया था कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो किसी भी सर्कुलर पाथ में रिवॉल्व नहीं करते, वो एक डिस्टिंक्ट ऑर्बिट होता है जिनको आप एनर्जी लेवल या एनर्जी सेल करते हो उसके अंदर होते हैं। अब उसके अंदर वो कैसे अरेंज होते हैं, क्या एक ही ऑर्बिट के अंदर सारे इलेक्ट्रॉन्स घुस जाते हैं, तो वो कैसे अरेंज है वो हम इस video में देखेंगे। The distribution of electrons into different orbit of an atom was suggested by Bohr and Bury. तो जो बोर साइंटिस्ट थे उन्होंने ये बताया था कि इलेक्ट्रॉन्स सर्कुलर पाथ में नहीं होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट ऑर्बिट्स या शेल में होते हैं जिनको आप एनर्जी शेल कहते हो। अब वो कैसे उनका डिस्ट्रीब्यूशन होता है, वो कैसे डिफरेंट डिफरेंट ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन्स अरेंज है, वो बोर साइंटिस्ट ने बताया था और बरी नाम के एक साइंटिस्ट थे उन्होंने भी ये बात बताई थी कि कैसे डिस्ट्रीब्यूशन है इलेक्ट्रॉन्स का किसी भी डिफरेंट डिफरेंट ऑर्बिट्स में। सो, अब उसको अगर हम कंबाइन करें तो कुछ रूल्स हैं जो बोर और बरी साइंटिस्ट ने सजेस्ट किए थे। तो जो डिफरेंट ऑर्बिट है उनके नेम आपको याद है, 1 2 3 4 या के एल एम एन shells. तो हम किस ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स भरें उसको आप टू एन स्क्वायर फॉर्मूला से भी जान सकते हो, जहां पे एन होगा उस ऑर्बिट का नंबर, जैसे 1 2 3। अब जैसे फर्स्ट ऑर्बिट है या फिर के शेल, फर्स्ट ऑर्बिट में टू इंटू एन की जगह क्या हुआ, फर्स्ट ऑर्बिट का नंबर है 1, तो टू इंटू वन टू, मतलब पहले ऑर्बिट में कितने भरे जाएंगे 2, सेकेंड ऑर्बिट में 8। याद रखना यहाँ पे 4 क्यों आया, अब आप यहाँ पे ध्यान से देखो, सेकेंड ऑर्बिट है L shell, two N square formula के थ्रू 2, एन में क्या आएगा, सेकेंड आएगा, क्योंकि ऑर्बिट का नंबर क्या है 2। अब 2 का स्क्वायर कर दो तो क्या हो गया 4, और 4 को 2 से इंटू करो तो 8। ऐसे ही थर्ड एंड ऐसे ही फोर्थ और सो ऑन। लेकिन जब आप इसका डिस्ट्रीब्यूशन करोगे तो आप फर्स्ट वाले में 2 भरोगे और सब में 8 8, ओके। तो the maximum number of electron, कितने इलेक्ट्रॉन्स भरे जाएंगे कितने कौन से शेल में, वो हम टू एन स्क्वायर फॉर्मूला से जान सकते हैं, जहां पे एन होता है ऑर्बिट का नंबर या एनर्जी लेवल इंडेक्स, मतलब कि 1 2 3। The maximum number of electron that can be accommodate in the outermost orbit is 8।
जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट होता है, जो सबसे बाहर वाला ऑर्बिट होता है, उसके अंदर कितना Electron भरा जाएगा वो है एट। अब जैसे एक एग्जांपल लेते हैं किसी भी एलिमेंट का, एलिमेंट का एग्जांपल लेते हैं ऑक्सीजन। अब ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है एट, इसका मतलब उसमें प्रोटॉन होते हैं एट, और प्रोटॉन जितने होते हैं उतना Electron होता है, इसका मतलब उसमें Electron भी कितने हुए एट। अब हम इसको भरना शुरू करते हैं। ये रहा हमारा एटम, इसके साइड में जो पहला शेल है उसके अंदर हम कितने भर सकते हैं, टू। एट में से हमने टू Electron भर दिए, अब बाकी के कितने बचे, सिक्स। अब जो नेक्स्ट ऑर्बिट है उसमें हम बस सिक्स Electron भर सकते हैं। तो जो सबसे लास्ट वाला ऑर्बिट है, मतलब अब सिक्स बचे हैं सिर्फ, और कौन सा शेल बचा है के के बाद, एल शेल। अभी एल शेल क्या हुआ हमारा, आउटर मोस्ट शेल, और रूल के हिसाब से जो अब आउटर मोस्ट शेल है उसके अंदर अब हम सिर्फ एट भर सकते हैं, तो इसके अंदर हम सिक्स भर देंगे, बाकी का बचा दो। अब उस बाकी के दो का क्या करना है वो आप वैलेंसी में पढ़ोगे। अभी आप सिर्फ इतना ध्यान रखो, अभी हम और एग्जाम्पल लेते हैं। अब हमने एग्जाम्पल लिया है सोडियम का। सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है इलेवन, इसका मतलब उसके अंदर प्रोटॉन भी कितने हैं इलेवन, और उसके अंदर Electron भी कितने हैं इलेवन। अब हम भरना शुरू करते हैं। ये है एटम, ये है उसका फर्स्ट शेल के शेल। इलेवन में से सबसे पहले शेल में के शेल में हम कितने भर सकते हैं, टू। यहां पे हमने टू इलेक्ट्रॉन्स इसके अंदर फिल कर दिए हैं। अभी हमारा नेक्स्ट ऑर्बिट, अब अगर हमने इलेवन में से टू भर दिए हैं तो बचे कितने, नाइन। अब एल शेल के अंदर हम कितने भर सकते हैं, मैंने आपको बताया कि जब हम सच्ची का डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं रूल के हिसाब से, आप फॉर्मूले के हिसाब से आप यहाँ पे निकाल सकते हो, लेकिन जब आप डिस्ट्रीब्यूशन करते हो तो के शेल में टू भरना है और बाकी सारे shells में एट एट, ताकि आपको हर जगह फिर ये के एन, ये टू एन स्क्वायर का फॉर्मूला ना लगाना पड़े। अब आपने यहाँ पे टू भर दिए, अब आप इसके बाद जितने भी shells आएंगे आप सब में एट एट भरते जाओगे अपने एलिमेंट के इलेक्ट्रॉन्स के हिसाब से। अब हाँ, हमारे कितने बचे, नाइन इलेक्ट्रॉन्स बचे हैं। तो अब यहाँ पे जो एल शेल है इसके अंदर मैं कितने भर दूंगी, यहाँ पे मैं एट इलेक्ट्रॉन्स भर देती हूँ, एट यहाँ पे भर दूंगी, नाइन टेन, फिर बचेगा एक, यहाँ पे मैंने एट इलेक्ट्रॉन्स भर दिए। अब चलते हैं हम एम शेल में। एम शेल में, एम शेल क्या है, अब है यहाँ पे M shell outer most orbit. M shell क्या है, आउटर मोस्ट ऑर्बिट। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ Electron जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट में भर सकते हैं वो है एट, लेकिन अभी कितना बचा हमारे पास, वन, तो हम यहाँ पे वन भर देते हैं। तो यहाँ पे जो दो हमने एग्जाम्पल लिया सिर्फ इसको समझने के लिए लिया कि जितना maximum number of electron outer most orbit में हम भर सकते हैं वो है एट। ये रूल्स याद रखना, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये तीनों rules. Electrons are not accommodated in a given shell unless the inner shell are filled.
इलेक्ट्रॉन्स आप तब तक आगे नहीं भरोगे जब तक अंदर वाला शेल फिल नहीं हो जाता। ऐसा नहीं कि आपने के शेल को छोड़ दिया और आपने ये वाला शेल भर दिया। That is the shell are filled in step wise manner. इसका मतलब है, इस पूरी लाइन का ये मतलब है कि शेल को आप, शेल में आपको इलेक्ट्रॉन्स स्टेप वाइज स्टेप भरने हैं। अब जैसे मैंने सोडियम का एग्जांपल लिया, अब मुझे सबसे पहले टू इलेक्ट्रॉन्स भरने थे, लेकिन मैंने क्या किया, डायरेक्ट मैं एल शेल पे गई और मैंने एट इलेक्ट्रॉन्स भर दिए। तो ऐसा नहीं करना है, स्टेप वाइज मैनर में चलना है और कितने इलेक्ट्रॉन्स भर सकते हैं उसके हिसाब से आपको फिल करते चलना है। और ये बहुत इंटरेस्टिंग भी है। आप पहले टेन, टेन एलिमेंट्स का ये पूरा मैक्सिमम Distributionofelectrons आप करके देखो अपनी कॉपी में। सबसे पहले आप लो हाइड्रोजन, फिर अपनी कॉपी में यहाँ पे एक एटम बनाओ, फिर उसके बाद ये फर्स्ट ऑर्बिट और इसके अंदर आप कितने इलेक्ट्रॉन भरोगे, वन। क्यों इलेक्ट्रॉन? क्योंकि हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर होता है वन, हाइड्रोजन का प्रोटॉन्स भी हुआ वन, हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन भी हुआ वन। फिर उसके बाद आता है हीलियम, हीलियम में हीलियम का एटॉमिक नंबर टू, प्रोटॉन्स भी टू, इलेक्ट्रॉन भी टू। फिर आप नेक्स्ट डायग्राम में यहाँ पे के शेल बनाओ, उसमें टू फिल करो, ऐसे ही आप पूरे टेन एलिमेंट्स का करो। ओके, सो इस वीडियो में हमने थ्री रूल्स देखे कि कैसे इलेक्ट्रॉन्स का डिस्ट्रीब्यूशन होना है, और ये रूल्स किसने सजेस्ट किए थे, बोर एंड बरी ने। सो, इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.